और शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। अब से कुछ ही देर में बंगाल में वोटिंग शुरू हो जाएगी। बंगाल में दूसरे चरण के लिए मतदान होगा, जहां चार जिलों की तीस सीटों पर वोट डाले जाएंगे। एक सौ इकहत्तर उम्मीदवारों की किस्मत दांव पर है और ज्यादा जानकारी हमारी सहयोगी शालिनी दे रही रैली स्टूडियो से। Shalini, over to you.
शुक्रिया अनुराग। मैं शालिनी जी हिंदुस्तान के इस रैली स्टूडियो से आप लोगों का स्वागत करती हूं। दूसरे चरण का मतदान शुरू होने वाला है और बंगाल और असम की सीटों के ऊपर मतदान होना है। खास करके निगाह हमारी रहने वाली है पश्चिम बंगाल के ऊपर। और रैली स्टूडियो इसलिए क्योंकि इस बार रैली स्टूडियो इसलिए क्योंकि इस बार रैलियों के जरिए ही खेला करने की कोशिश पश्चिम बंगाल के अंदर की गई, क्योंकि अगर ऐसा ना होता तो इन्हीं रैलियों में टूटे पैर के साथ सिंपैथी गेन करने की कोशिश ना की जाती। अगर ऐसा नहीं होता तो इसी रैली के जरिए जय श्री राम का नारा ना लगता, चंडी पाठ ना होता। और इसीलिए रैली स्टूडियो का आज है खास महत्व। शुरुआत हम कर लेते हैं इस वक्त की जो बड़ी खबर मिल रही है उसी के साथ। अहम खबर इस वक्त की, बस कुछ ही वक्त में बंगाल में वोटिंग शुरू शुरू हो चुकी है। ये बड़ी खबर, पश्चिम बंगाल में वोटिंग शुरू हुई। सुबह सात बजे से मतदान शुरू होना था, दूसरे चरण के लिए मतदान शुरू हो गया। बंगाल में चार जिलों की तीस सीटों के ऊपर वोट डाले जाएंगे। एक सौ इकहत्तर उम्मीदवार हैं इस वक्त मैदान में जिनकी किस्मत दांव पर लगी हुई है। पर बड़ी खबर इस वक्त जी हिंदुस्तान आपको दे रहा है, वोटिंग शुरू हो चुकी है। पॉप हटने के पहले लोग लाइन में लगना शुरू हो चुके थे। और अहम खबर इस वक्त की यह कि अब मतदान पश्चिम बंगाल के अंदर शुरू हो चुका है, असम के अंदर शुरू हो चुका है। दीदी वर्सेस दादा, नंदीग्राम में किसकी जीत होगी इसके ऊपर हर किसी की निगाह आज रहने वाली। और इसी के साथ एक और जो बड़ी खबर मिल रही है वो भी आपको बता दें, पश्चिम बंगाल में शुरू हुई वोटिंग और अहम खबर यह कि असम में भी दूसरे चरण की वोटिंग शुरू हो चुकी है। असम में दूसरे चरण में उनतालीस सीटें जहां पर मतदान होना है। दूसरे चरण में तेरह जिलों की उनतालीस सीटों के ऊपर वोटिंग है और उनतालीस सीटों पर छब्बीस महिलाओं समेत कुल तीन सौ पैंतालीस प्रत्याशी मैदान में है। दूसरे चरण में चुनाव के लिए दस हजार पांच सौ बानवे मतदान केंद्र बनाए गए हैं। एन डी ए और कांग्रेस गठबंधन के बीच कांटे का मुकाबला यहां पर दिखाई देना है। और मेरे तमाम सहयोगी मेरे तमाम सहयोगी अलग अलग जगहों पर इस वक्त मौजूद है। मेरे साथ श्वेता है, सरफराज है, प्रत्युष है, रमन है, रोहित है, लक्ष्मी है। तीस सीटों के ऊपर मतदान और हमारे तीस सहयोगी पश्चिम बंगाल से हर जगह की अपडेट आप तक पहुंचाएंगे। रमन का मैं सबसे पहले रुख करती हूं। रमन, वोटिंग शुरू हो चुकी है, अभी क्या स्थिति बनी हुई है, तस्वीरें जरा दिखाइए।
देखिए, बिल्कुल अभी अभी यहाँ से शुभेंदु अधिकारी का काफिला निकला है, ठीक आप सामने देख सकते हैं। मैं दरअसल बिरुलिया बाजार में हूं और हमारी कोशिश ये है कि वोटिंग के बारे में तो बताएंगे ही, लेकिन साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि नंदीग्राम में हुआ क्या था। नंदीग्राम बेहद हॉट सीट है और हमारे दर्शकों को जानना चाहिए कि आखिर ये यहाँ बिरुलिया बाजार में मैं खड़ा क्यों हूँ। दरअसल मैं बिरुलिया बाजार में इसलिए खड़ा हूँ क्योंकि यहीं से शुरू हुआ था दीदी के पांव का खेला। दरअसल यही वो जगह है जहां पर दीदी पहुंची थी नॉमिनेशन करने के बाद और उसके बाद उनकी गाड़ी इस खंबे से टकराई थी, जिसके बाद उन्होंने कहा कि साजिश हुई है, साजिश हुई है और उनके पांव में चोट लगी है। लेकिन जब राज खुला तो कहानी कुछ और ही निकल कर आई है। सामने मिठाई के दुकान वाले भाई साहब और बगल की छत में फेसबुक लाइव करते हुए व्यक्ति ने दिखाया कि चोट साजिश की वजह से नहीं लगी थी, दरअसल यहाँ पे भीड़ ज्यादा थी, पांव टकराया और चोट लगी।
हाँ, मतलब अगर ममता दीदी जीती तो यही खंबा जिसकी तस्वीर आपने रमन दिखाई है वो हीरो बन जाएगा, और अगर हारी तो विलन भी यही खंबा होगा।
उसके बाद हम सब जानते हैं, सारे देश ने देखा किस तरह से पूरा कैंपेन ही बना दिया गया।
मुझे फटाफट सरफराज का भी रुख करना है। सरफराज, आपके पास क्या बड़ी खबर, अहम तस्वीर सुबह सुबह की क्या है वो भी बताइए।
बिल्कुल देखिए, शुभेंदु अधिकारी निकल गए हैं अपने घर से वोटिंग करने के लिए। मैं सबसे पहले अपने दर्शकों को दिखा दूं, जी मीडिया के दर्शकों को, जी हिंदुस्तान के दर्शकों को दिखा दूं, शुभेंदु अधिकारी यहां से वोट करेंगे। एक बार दिखाइए दादा, जरा दिखाइए मुझे। ये शुभेंदु अधिकारी यहां पर वोट करने के लिए आएंगे और उससे पहले की तस्वीरें मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। उनका जो वोट नंबर है, उनका जो शुभेंदु अधिकारी का जो वोट नंबर है वो इस वक्त मेरे पास है। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें मैं अपने दर्शकों को दिखा रहा हूं। Six six nine six six nine उनका वोटर नंबर है। शुभेंदु अधिकारी है, वोट नंबर इनका सिक्स सिक्स नाइन। तो थोड़ी देर के बाद जैसे अपने घर से निकले हैं बूथ पर आएंगे और ये वोट नंबर मेरे पास उनके पास है जो मैं दिखा रहा हूं, सिक्स सिक्स नाइन उनका वोट नंबर है। यहां से वो वोट डालने के लिए जाएंगे और किसी भी पल किसी भी पल शुभेंदु अधिकारी आ सकते हैं, किसी पल शुभेंदु अधिकारी आ सकते हैं। nandigram की जंग सबसे ज्यादा अहम है। अगर ममता दीदी भी यहां डालती तो वो भी मैं आपको दिखाता, लेकिन ममता दीदी का वोट भवानीपुर में है, क्योंकि यहां शुभेंदु अधिकारी आने वाले हैं और शालिनी किसी भी पल यहां पर वोट डालेंगे।
हाँ हाँ हाँ,
और जिस तरीके से रमन भी बता रहे हैं कि वो अपने घर से निकल चुके हैं, वो सीधा यहां आएंगे और यहां से अपनी पर्ची कलेक्ट करेंगे और उसके बाद में डालेंगे।
वैसे तो तीस सीटों के ऊपर हमारी निगाहें रहने वाली है, लेकिन सबसे ज्यादा अगर कहीं कोई हलचल होनी है तो वो है नंदीग्राम के अंदर। और आगे वो तस्वीर भी आप तक पहुंचाएंगे कि किस तरह से धारा एक सौ चौवालीस नंदीग्राम के अंदर लगाई गई है, क्योंकि ये वो जगह है जहां हिंसा की आशंका सबसे ज्यादा है। मेरे दूसरे सहयोगी भी जुड़े हुए हैं, उनका भी जरा मैं रुख करती हूँ। लक्ष्मी और रोहित, आपकी तरफ क्या तस्वीर है, कितना उत्साह लोगों के अंदर, और चूंकि मतदान बस अभी शुरू ही हुआ है तो ये वो तस्वीर होती है जो हर कोई देखना चाहता है। रोहित।
असाइनमेंट वाले गुजरात के।
बिल्कुल शालिनी, वो तस्वीरें जो हर कोई देखना चाहता है, तो बिना देर के पहले तस्वीरें देख लीजिए। देखिए पहले वहां से मैं आपको दिखाऊं, वहां देखिए, वहां कतारें लगनी शुरू हो चुकी है, महिलाएं वहां पर कतारें लगा रही हैं और पुलिस जो है, पुलिस की जो सिक्योरिटी यहाँ पे तैनात है वो सोशल डिस्टेंसिंग का पैमाना तय कर रही है और बता रही है कि किस तरह से आपको सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है और उसके बाद उसके बाद आपको वोट डालना है। अब लक्ष्मी जहाँ पे खड़ी है, लक्ष्मी भी आगे की तस्वीर दिखाएगी कि लक्ष्मी ये, ये देखिए, ये कोविड प्रोटोकॉल और उसके बाद उसके बाद यहाँ पे भी वोटिंग के प्रोसेस को शुरू।
बिल्कुल देखिए,
मैं डायरेक्ट यहाँ पर जो मतदाता पहुंचे हुए हैं उनसे ही बात कर लेती हूँ शालिनी, क्योंकि देखिए यहाँ के लोगों का रुझान बहुत है। हम लगातार ये बता रहे हैं कि दो हज़ार सोलह में यहाँ पर अस्सी फीसदी वोटिंग हुई थी। अब आप अंदाजा लगाइए कि यहाँ का मतदाता जो है वो कितना जागरूक है। यहाँ के जो मतदाता पहुंचे हैं मैं उनसे ही बात कर लेती हूँ। देखिए एक बार मैं तस्वीर भी आपको दिखा दूँ, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ यहाँ पर लाइन लगाई जा रही है और यहाँ पर कोरोना प्रोटोकॉल का पूरा ध्यान रखा जा रहा है। यहाँ पर कुछ लोग जो पहुंचे हुए हैं मैं उनसे बात कर लेती हूँ। भैया वोट डालने के लिए पहुंचे हैं?
हाँ, वोट डालने के लिए पहुंचे हैं।
क्या है इस बार मन में वोट डालने से?
क्या वोट डालना एक नागरिक का जिम्मेदारी है, वो जिम्मेदारी निभाने के लिए हम वोट डालने के लिए आए हैं।
लक्ष्मी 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 लक्ष्मी,
लेकिन जिम्मेदारी के साथ साथ आपका अधिकार भी है और ये आपके पास हथियार भी है।
ये देखिए ईवीएम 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 अंदर जा रहा है, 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 ईवीएम
क्या क्या इस बार मुद्दे है? ईवीएम जाने की तस्वीरें भी लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए ईवीएम को अंदर लिया गया है।
ये क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे लाइन लगी हुई है, लाइन लगी हुई है और ये इधर पुरुष भी लाइन लगी और ईवीएम एक बार फिर से आके अब यहाँ पे प्रोसेस ये इस वाले पे अभी शुरू होना है, यानी चार मिनट हो चुका है, उसके बाद अभी यहाँ पे प्रोसेस होना है।
जी बिल्कुल, मैं आऊंगी, लौटूंगी दोबारा।
पांच मिनट चार मिनट हो गया है, पांच मिनट देरी है।
बांकुड़ा बांकुड़ा की तस्वीर हम आगे भी दिखाएंगे रोहित और लक्ष्मी, लेकिन देखिए हमें रुख असम का करना भी
मैं चाहूंगी
बड़ी प्रॉब्लम अभी आके।
जरूरी है, खास करके गुवाहाटी जहां मेरे सहयोगी प्रिया इस वक्त मौजूद है। ऐसा नहीं है कि जय श्री राम और चंडी पाठ बंगाल में ही हुआ है, गुवाहाटी में भी कामाख्या मंदिर राहुल गांधी पहुंच गए थे। मतलब वोट अगर लेना है तो धर्म का सहारा लेना ही होगा। प्रिया, क्या तस्वीर आपकी तरफ?
बिल्कुल, देखिए मैं उस जगह पर इस वक्त मौजूद हूं, कामाख्या मंदिर, जहां पर ठीक कहा आपने कि सिर्फ बंगाल में ही चंडी पाठ इस वक्त नहीं हो रहा है, सियासी खेला नहीं हो रहा है, असम में भी यही चीजें देखने को मिल रही हैं। दरअसल असम में आज दूसरे चरण के लिए चुनाव जो है वो शुरू हो गए। उनतालीस सीटों पर आज यहाँ पर वोट डाले जाएंगे और असम के लिहाज से ये जो दूसरा चरण है, जहाँ जिन जिन जगहों में इस वक्त मतदान हो रहा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है हर पार्टी के लिए, क्योंकि किस तरीके से दो हजार सोलह में यहाँ रूलिंग पार्टी को बीजेपी ने शिकस्त दी थी और वो भी डबल मार्जिन से बीजेपी ने अपनी जीत दर्ज कराई थी। वहीं उन क्षेत्रों में जहां वोट इस वक्त दिए जा रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण वो वोटर्स हैं, वो क्षेत्र भी हैं बीजेपी के लिहाज से और खास करके कांग्रेस के लिहाज से भी, क्योंकि बीजेपी के पास पूरा पांच साल रहा था और इन पांच सालों में बीजेपी ने विकास करके दिखाया और उसी के एजेंडे के साथ चुनावी मैदान में उतरी है। लेकिन साथ ही कांग्रेस जो ए आई यू डी एफ के साथ चली गई, जिसका गठबंधन है और जिसका दबदबा भी है इस असम में और खास करके उन क्षेत्रों में जहां पर आज वोटिंग हो रही है, तो देखने वाली बात होगी कि क्या मतदाता किसे अब इस बार मौका देते हैं। लेकिन मैं इस वक्त जहां पे मौजूद हूं, कामाख्या मंदिर प्रांगण, दरअसल ये वो प्रांगण है जहां से असम को साधने की जो कोशिश है वो शुरू होती है और हर कोई यहां से जीत का आशीर्वाद लेकर के माता से चुनावी मैदान में जाता है, हुंकार भरता है।
जी
चाहे राहुल गांधी हो, विपक्ष की हम बात करें, प्रियंका गांधी वाड्रा हो, या फिर इसके इतर या बीजेपी से जितने भी बड़े चेहरे सामने आए हैं, गृहमंत्री अमित शाह सामने आए हैं, योगी आदित्यनाथ आए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आए हुए थे दो हज़ार सोलह में।
जी
किस तरीके से यहाँ पर जब बीजेपी की सरकार बनी उसके बाद भी हमने देखा था यहाँ दौरे हुए थे, लेकिन आज जिन सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है।
मतलब माँ का आशीर्वाद जीत के लिए असम में भी चाहिए प्रिया, और माँ दुर्गा का आशीर्वाद पश्चिम बंगाल के अंदर भी चाहिए। तभी तो पिछली बार एक तरफा जीतने वाली ममता बनर्जी इस बार मंदिर मंदिर भी गई, चंडी पाठ भी किया, ब्राह्मण की लड़कियों भी कह दिया और आखिरी घंटे में गोत्र भी उन्होंने अपना बता दिया। मुझे प्रत्युष का भी रुख करना है। प्रत्युष और श्वेता भी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। श्वेता, आपकी तरफ क्या तस्वीर दिखाई दे रही है? नंदीग्राम एपिसेंटर।
आप एक बार प्लीज हमारे असाइनमेंट
बिल्कुल शालिनी, एपी सेंटर है, हॉट सीट है और जाहिर सी बात है इसलिए धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई है। प्रत्यूष मेरे सहयोगी इस वक्त मेरे साथ बने हुए रेयापाड़ा में मौजूद हैं और तस्वीरें प्रत्यूष सबसे पहले दिखाते हैं जो महत्वपूर्ण है। एक तस्वीर तो ये पोस्टर्स की जरा देख लीजिए कि एक तरफ टी एम सी के पोस्टर्स नजर आ रहे हैं और दूसरी तरफ आप बीजेपी के भी झंडे देख रहे हैं और ये वो जगह रेयापाड़ा जहाँ दीदी का घर है। तो चलिए आपको दीदी के घर की तस्वीर दिखाते हैं।
जल्दी से इधर आ जाएं ताकि दीदी जहां पर ठहरी हुई नंदीग्राम में, जहां पर उन्होंने अपना डेरा बना हुआ है पिछले कई दिनों से, अस्थायी जो निवास दीदी का आप कह सकते हैं वो यही है। मैं आपको उधर ले चलता हूँ, चंद कदम के फासले पर आपको दीदी का घर आपको दिख जाएगा, दिख जाएगा। ये इस तरफ आए मुकेश, इस तरफ आए, ये देखिए, हाँ
मुकेश को थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ देख सकते हैं कि मीडिया कर्मी सुबह से ही मौजूद हैं और हम भी मौजूद हैं हर एक तस्वीर दिखाने के लिए। प्रत्युष
ये देखिए, ये ये यहां पर आप मुकेश जरा इधर आए, थोड़ा जल्दी से कदम बढ़ाए मुकेश। ये देखिए, ये जो घर आपको नजर आ रहा है हल्के हरे रंग में रंगा हुआ, यही है ममता बनर्जी का अस्थायी निवास जो कि नंदीग्राम में उन्होंने बना रखा है। और आप अगर देखेंगे इस घर इस घर के बाहर ये जो बाउंड्री वॉल है, आप देखिएगा तो वहां पर टी एम सी के झंडे आपको दिख जाएंगे, लेकिन साथ ही साथ उस बाउंड्री वॉल में अगर आप देखेंगे तो वहां पर आपको बीजेपी का फूल नजर आ जाएगा, पद्म फूल।
जी हाँ,
दीदी कह रही है, देखिए आज एक अप्रैल का दिन है, आज एक अप्रैल का दिन है, दीदी कह रही है कि आज के दिन जनता बीजेपी का अप्रैल फूल बनाएंगी। उन्होंने दो हज़ार सोलह में भी श्वेता नारा दिया था कि ठंडा ठंडा कूल कूल ए बार जीतबे तृणमूल, इस बार भी उन्होंने कहा है।
बिल्कुल तृणमूल,
लेकिन दीदी के घर के ठीक बाहर पद्म फूल की दस्तक हो चुकी है, कमल फूल की दस्तक हो चुकी है। यहाँ के लोग जब पिछली बार नॉमिनेशन के समय में आया था उन्होंने कहा था कि ऐसा पहली बार हुआ है, वरना यहाँ पर बीजेपी के झंडे भी नजर नहीं आते थे।
बिल्कुल पोलिंग एजेंट नहीं मिलते थे प्रत्यूष, लेकिन फर्स्ट फेज ऑफ इलेक्शन में शालिनी जो हमने देखा कि पोलिंग एजेंट मौजूद थे और मैं तो खजूरी के गांव-गांव गई थी, वहां हर एक बूथ को मैंने कवर किया था। वहां पर बीजेपी को लेकर जिस तरीके से लोग में उत्साह था और वो कह रहे थे कि बीजेपी इस बार गांव-गांव घुसी है, कुछ वैसी ही तस्वीर रेयापाड़ा से देखिए कि यहाँ दीदी ने अस्थायी घर बनाया हुआ है, बावजूद इसके आपको यहाँ कमल फूल भी दिख जाएंगे, जिसको लेकर दीदी बार बार कहती रहती है कि इस बार जोड़ा छाप फूल आएगा सामने, लेकिन कमल का फूल नजर आ रहा है। तो शालिनी समझ लीजिए परिवर्तन की जो बयार बहनी है वो नंदीग्राम से बहनी है। अब नंदीग्राम की जनता डिसाइड कर ले कि परिवर्तन चाहिए या बंगाल लीजर मेरे को चाहिए।
हम्म
प्रत्युष।
जी, और ये आ, आपको मैं मुकेश को कहूंगा कि मुकेश जरा आ, मुझे छोड़ करके जरा उधर से पैन करें, उधर हाँ उधर पैन करें।
प्रत्युष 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 लौट रहे हैं आपके पास, क्योंकि दीदी के घर के बाहर तक तो पदो फूल पहुंच चुका है।